हाँ दोस्तों, एक मिटा नहीं दूसरा चलाया। जी हाँ दोस्तों, चीन से एक और बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। दोस्तों, अभी तक कोरोना वायरस जो है जिस तरीके से तबाही मचा चुका है, हर देश के अंतर्गत एक भयंकर महामारी के रूप में फैल चुका है। उसी के बाद अब चीन से एक और बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है, एक और वायरस जिसका नाम है hanta virus. दोस्तों, ये hanta virus के कारण चीन के अंतर्गत एक व्यक्ति की मौत हो चुकी है। अब कोरोना वायरस की तरह ही hanta virus भी बहुत ही खतरनाक बताया जा रहा है। hanta virus जो है चूहों द्वारा फैलता है, जबकि कोरोना वायरस चमगादड़ द्वारा फैला जाता है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन सबसे ज़्यादा खतरनाक है, कोरोना वायरस या फिर hanta virus. hanta virus के लक्षण, बचाव के उपाय, उपचार क्या-क्या है, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी hanta virus के बारे में देने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, दैनिक भास्कर की ऑफिशियल रिपोर्ट के माध्यम से बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। कोरोना के बाद चीन में सामने आया चूहे से फैलने वाला hanta virus. आठ सवालों से समझिए इसके लक्षण, बचाव के उपाय और क्या वजह है जिसके कारण ये जो है एक और वायरस जो है चीन में फैला है। सवाल ये है कि हंता और कोरोना वायरस में बड़ा फर्क क्या है। तो दोस्तों हम आपको बता दें, विश्व स्वास्थ्य संगठन कोरोना इंसान से इंसान में फैलता है, जबकि हंता जो है चूहे के मल मूत्र के जरिए एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता है। अमेरिका के सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल के मुताबिक हंता के संक्रमण का पता लगने में एक से आठ हफ्तों का वक्त लग सकता है। इसके लक्षण हैं तेज बुखार, सिर दर्द, बदन दर्द, पेट में दर्द, उल्टी, डायरिया जैसे लक्षण हंता के संक्रमण की ओर इशारा करते हैं। उसके बाद हम बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, दुनिया भर में कोरोना वायरस के खौफ के बीच एक और वायरस hanta virus जो है इसके संक्रमण का मामला जो है सामने आया है। चीन के ग्लोबल टाइम्स ने ट्वीट करके बताया है कि यूनान प्रांत में hanta virus की वजह से एक शख्स की मौत हो गई है। शख्स सोमवार को सैकडोन प्रांत में यूनान आया था। डब्ल्यू एच ओ ने हंता वायरस से जुड़ी कई सवालों के जवाब दिए हैं। जानिए क्या है यह वायरस और किस प्रकार से ये संक्रमित करता है। तो क्या है हंता वायरस और कैसे ये फैलता है, तो हम आपको बता दें, अमेरिका के सेंटर फॉर डिसीज कंट्रोल यानी कि सीडीसी के मुताबिक यह एक ऐसा समूह का वायरस है जो ख़ास तौर पर चीज़ों के कुतरने वाले जीवों रोटेंडस से फैलता है, जैसे चूहा हुआ या गिलहरी। अमेरिका में इस वायरस को न्यू वर्ल्ड हंता वायरस या और यूरोप व एशिया में ओल्ड वर्ल्ड हंता वायरस के नाम से जाना जाता है। यह हंता वायरस जो है पल्मोनरी सिंड्रोम नाम की बीमारी की वजह से होता है। हंता वायरस के कई प्रकार हैं जो रोडेंट्स की अलग-अलग प्रजातियों से फैलते हैं। हम आपको बता दें, वायरस के वाहक जो हैं चूहे के यूरिन, मल या लार के संपर्क में आने की वजह से इंसान जो है इससे संक्रमित हो सकते हैं। सीडीसी के मुताबिक यह वायरस जो है तीन तरह से फैलता है। सबसे पहला जो फैलने का इसका तरीका है, अगर वायरस का वाहक चूहा अगर किसी इंसान को काट ले, हालांकि ऐसे मामले जो है बहुत ही कम सामने आते हैं। दूसरा मामला है, किसी जगह या चीज़ पर मौजूद चूहे का मल मूत्र या लार के संपर्क में इंसान आता है तो अपने नाक मुंह को छूता है, तो इस जरिए भी ये वायरस जो है इंसान में प्रवेश कर सकता है। तीसरा केस है, अगर इंसान ऐसी चीज़ खाता है जिस पर चूहे का मल मूत्र या लार मौजूद हो तो उस कंडीशन में भी ये वायरस जो है इंसानों तक संक्रमित हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन है, कौन ज़्यादा खतरनाक है, हंता वायरस या कोरोना वायरस? सबसे अहम सवाल यही है कि कौन सा वायरस सबसे ज़्यादा मानव जाति के लिए खतरनाक है। तो दोस्तों, वैज्ञानिक के मुताबिक हंता वायरस जो है हवा के जरिए नहीं फैलता है, फिर भी कोरोना वायरस के मुकाबले ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि अमेरिका के सेंटर फॉर डिसीज कंट्रोल के मुताबिक हंता वायरस भी जानलेवा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक दुनिया भर में कोरोना वायरस के कारण मौत का ग्लोबल रेट सटीक तरह से पता लगाने में कुछ वक्त लग रहा है। फिलहाल इसे तीन से चार परसेंट के बीच माना जा रहा है। वहीं फरवरी में जारी रिपोर्ट के मुताबिक नए कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा प्रभावित जो लोग हैं वो चीन में है। यह दर जो है तीन पॉइंट आठ परसेंट थी, जो अब चार परसेंट से भी ज़्यादा पार जा चुकी है। वहीं अमेरिका में तेज़ी से फैल रहे कोरोना वायरस का डेथ रेट जो है एक पॉइंट दो परसेंट है, यानी कि कोरोना वायरस के इन्फेक्शन होने पर बचने के चांस काफ़ी ज़्यादा होते हैं।
उसके बाद हम आपको बता दें, वैज्ञानिकों ने अब तक hanta virus के पाँच स्ट्रेन खोजे हैं। इनमें से सबसे ज़्यादा खतरनाक जो है अरारोकवोरा वायरस है, जिसका इन्फेक्शन होने के डेथ रेट चौवन परसेंट पाया गया है। वहीं एक दूसरा स्ट्रेन सिन नोम्ब्रे वायरस है, जिसके डेथ रेट जो है चालीस परसेंट है और तीसरा स्ट्रेन हंतान वायरस है, इसका डेथ रेट जो है पाँच से दस परसेंट के बीच है। इन तीनों में से किसी से इन्फेक्शन होने पर मौत का खतरा जो है कोरोना की तुलना में कहीं ज़्यादा हो सकता है। तो दोस्तों, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोरोना के बजाय hanta virus जो है इससे ज़्यादा खतरनाक है। अब hanta virus कोरोना से कितना अलग है, तो दोनों में एक बड़ा फ़र्क है कि कोरोना वायरस जो है इंसान से इंसान में फैलता है, जबकि hanta virus जो है चूहों या गिलहरियों से फैलता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक यदि कोई व्यक्ति चूहों के मल, पेशाब आदि को छूने के बाद अपनी आंख, नाक या मुंह को छूता है तो उसके hanta virus से संक्रमण होने का खतरा बढ़ जाता है। सेंटर फॉर डिसीज कंट्रोल के मुताबिक यह आमतौर पर इंसानों से इंसान में नहीं, चिली और अर्जेंटीना में इसके दुर्लभ मामले सामने आए थे, जिसमें संक्रमित मरीजों से दूसरे इंसान में फैलने की बात सामने आई थी। यह hanta virus का एक प्रकार एंड्रेस वायरस था जो इंसान से इंसान में फैलता है। अब कैसे संक्रमित करता है यह hanta virus? तो दोस्तों, हम आपको बता दें, hanta virus जो है व्यक्ति के चूहे या गिलहरी के संपर्क में आने से इंसान को फैलता है। hanta virus मुख्य रूप से चूहों या गिलहरी से होता है। चूहों में कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन यह वायरस के कारण इंसान की मौत हो जाती है। अमेरिका के सेंटर फॉर डिसीज कंट्रोल के मुताबिक घर में चूहों की मौजूदगी इस वायरस के संक्रमण का खतरा बढ़ाती है। अब कैसे पहचान की जाती है कि hanta virus से के संक्रमित को क्या-क्या लक्षण दिखाई देंगे? तो तेज़ बुखार, सिर दर्द, बदन दर्द, पेट में दर्द, उल्टी, डायरिया जैसे लक्षण इस रोग की ओर इशारा करते हैं। चार से दस दिन के अंतर्गत संक्रमण की गंभीरता जो है बढ़ती जाती है और सांस लेने में तकलीफ, फेफड़ों में पानी भरने लगता है। लक्षण बरकरार रहने पर मौत भी हो सकती है। चीन में भी मौत के पहले पीड़ित में ऐसे ही लक्षण नजर आए थे। हंता के संक्रमण का पता लगने में एक से आठ हफ्ते का वक्त लग सकता है, यानी कि बहुत ही धीरे-धीरे इसके लक्षण जो है दिखाई देते हैं। अब चूहों की कौन सी प्रजाति जो है hanta virus का वाहक है? तो दोस्तों, डियर माउस जो है, आपको बता दें सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल के मुताबिक चूहों की चार प्रजातियां ऐसी है जो hanta virus का वाहक है। इनमें से सबसे अहम जो है अमेरिका में पाई जाने वाला डियर माउस। यह आम चूहों के मुकाबले थोड़ा छोटा होता है और इसके शरीर की लंबाई दो से तीन इंच होती है। शरीर के मुकाबले इसकी आंख व कान बड़े होते हैं, साथ शरीर पर बाल अधिक होते हैं। अन्य तीन प्रजातियों के कॉटन रेट, राइस रेट और वाइट फुटेस माउस भी इसमें शामिल है।
यह किस तरह के इलाके में वायरस का अधिक खतरा है? तो दोस्तों हम आपको बता दें, सेंटर फॉर डिसीज़ कंट्रोल के मुताबिक ग्रामीण क्षेत्रों में जहां पेड़ पौधे अधिक हैं वहां हंता वायरस फैलने का खतरा बहुत ही अधिक है। अब क्या इसकी कोई वैक्सीन है? तो हम आपको बता दें, सेंटर फॉर डिसीज़ कंट्रोल के मुताबिक अब तक इसकी कोई वैक्सीन तैयार नहीं हो सकी है और न ही कोई इसका तय इलाज अब तक मिल पाया है। ऐसे मरीजों को विशेष केयर की ज़रूरत होती है और ऑक्सीजन थेरेपी दी जाती है। जितनी बड़ी जितनी जल्दी मामला पकड़ में आता है उतना ही बेहतर होता है, अन्यथा दोस्तों मृत्यु ही इसका अंतिम समाधान है। तो दोस्तों ये थी कोरोना और हंता वायरस को लेके बड़ी अपडेट जो हमने आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताए। तो दोस्तों आपके मुकाबले में भी कौन सा वायरस सबसे ज़्यादा घातक सिद्ध हो सकता है, हंता वायरस या कोरोना वायरस, इसके बारे में आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय बताएं। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही पल पल की अपडेट पाने के लिए वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट पाने के लिए बेल के आइकन को दबा के ऑन नोटिफिकेशन को ऑन करना भी ना भूलें।